हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit। बहुत ही दर्दनाक आपको ये समय सीन देखने को मिल रहे हैं और कितना भयानक हादसा है ये आपको खुद ये गाड़ी की कंडीशन देख के पता लग रहा होगा। डिटेल में मैं अगर जाऊं तो bolero गाड़ी है जिसका ये accident हुआ है। रात का समय था, सिंगल रोड है, nainital जाते हुए जो tandajungle पड़ता है वहाँ पर यह हादसा हुआ है। और साढ़े नौ बजे के करीब का समय था। ओवरटेक करने के चक्कर में इस गाड़ी ने दूसरी गाड़ी को आगे की तरफ आई और सामने से आ रही थी एक बस, जिसको बचाने के लिए ये एक साइड में यानी राइट साइड का जो ड्राइवर साइड का पोर्शन होता है वो उसमें लगा और ये स्पीड में गाड़ी जंगल की तरफ को चली गई। पहले उससे देखो आपको बोनट पे डैमेज दिख रहा होगा रेड कलर का, वो हिस्सा उस बस से टकराया और उसके बाद सीधा ये जंगल की तरफ को पेड़ों में गई है, जिससे पूरी गाड़ी शेयर हो गई है। आप देखिए सारे पिलर, आप स्पीड का अंदाज़ा लगाइए इससे, सारे पिलर और पूरी छत और पीछे का जो पोर्शन है वो पूरा पीछे की साइड ही चला गया है। तीन लोग इसमें सवार थे और मौके पर तीनों की ही मौत हो गई। और आप ये देखिए कितने भी स्टार रेटिंग या कुछ भी हम बात करें, bolero जो गाड़ी है वो जानी जाती है अपने एक, एक लोहे के लिए, एक मजबूती के लिए। पुराने जितने लोग हैं वो इसको सबसे मजबूत गाड़ी मानते हैं और क्योंकि है भी है, इसमें कहीं भी प्लास्टिक का बहुत कम यूज़ हो रखा है, ज़्यादा से ज़्यादा इसमें कंपनी ने और लोहे का यूज़ किया था। बहुत हैवी गाड़ी है, लेकिन उसके बाद भी इस तरह की कंडीशन हो जाए तो कोई भी स्टार रेटिंग या कुछ भी आपको नहीं सेव कर सकती। सबसे पहले accident होने का तरीका और उसके बाद आ जाती है आपकी क्या स्पीड थी। तो यहाँ पर अगर ये सीधा हेड ऑन कोलिजन होता तो हो सकता है आगे के पैसेंजर को डैमेज होता या किसी भी तरह की इम्पैक्ट होता, पीछे के बच जाते। लेकिन ये जो शेयर हुआ है, स्पीड ज़्यादा थी, उसके साथ साथ जो गाड़ी शेयर हुई है उसकी वजह से तीनों के तीनों की मौके पर मौत हुई है। तो आप इस भरोसे में ना रहें कि आपकी गाड़ी फाइव स्टार रेटेड है, फोर स्टार रेटेड है, ऐसा कुछ नहीं है। गाड़ी अगर अच्छी भी बनी हुई हो, जैसे कि आपको ये दिख रही है bolero, उसके बाद भी ये हाल हो सकता है। सावधानी से चलना आपकी जिम्मेदारी है, आपका परिवार गाड़ी में रहता है, उसको सेफ रखना आपकी जिम्मेदारी है। जिससे आपका accident हो रहा है, आपकी गलती से उनको भी इसी तरह का नुकसान हो सकता है जैसा यहाँ पर ये गाड़ी में हुआ। तो मेरा बाद में यही कहना है कि स्टार रेटिंग के चक्कर में ज़्यादा डिपेंड मत हो जाइए। स्टार रेटिंग अमर नहीं बनाती आपको, लेकिन आपकी जो स्पीड है, गाड़ी चलाने का तरीका है, वही आपको सेफ रखता है।